Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं zero error. तो जैसे कि स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में हमने पढ़े थे कि इंस्ट्रूमेंटल एरर क्या होते हैं, यानी कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट को डिजाइन करने के टाइम पे, बनाने के टाइम पे कुछ फॉल्टी डिजाइन यानी कि गलती हो जाती है तो उसको हम बोलते हैं इंस्ट्रूमेंटल एरर। क्योंकि इंस्ट्रूमेंट को जब बनाया जा रहा था तो उसको बनाने के टाइम पे, उसको डिजाइन करने के टाइम पे कुछ गलतियां हो जाती है। ओके, तो उसके टाइप हमने बताए थे कल, zero error, least count error, constant error. तो उसमें से जो सबसे पहला टाइप था zero error. ओके, तो zero error जो है एक्चुअली एक इंस्ट्रूमेंटल एरर का टाइप है। तो आज की इस वीडियो में यही कवर करेंगे। तो चलिए समझते हैं क्या होता है ये zero error. तो zero error को समझने के पहले स्टूडेंट्स आपको ये बात पता होना चाहिए कि zero error आपको उन इंस्ट्रूमेंट में, उन डिवाइसेस में देखने मिलेगा जहां पर एक से ज्यादा स्केल यूज हो रहे हैं। ओके, यानी कि मोस्ट ऑफ द डिवाइस में, इंस्ट्रूमेंट्स में आपको दो स्केल देखने मिलते हैं। ओके, तो ये जो दो स्केल होते हैं, ओके, मान लेते हैं ये एक स्केल हो गया एंड ये एक स्केल हो गया, तो इस स्केल में भी एक जीरो होगा एंड कुछ नंबर्स आगे पीछे भी होंगे। ओके, एंड इस दूसरे स्केल के पास भी जीरो होगा, ओके, एंड उसके पास भी दूसरे अदर नंबर हो सकते हैं, राइट। तो zero error यानी कि क्यों आई उसके पहले समझिए। एक्चुअली जो रिक्वायरमेंट थी यानी कि जो डिमांड थी कि दोनों स्केल का जीरो जो है वो एक ही लाइन पे आना चाहिए, वो एक ही लाइन पे आना चाहिए, यानी कि दोनों के जीरो जो है, दोनों स्केल के जो जीरो हैं वो कोइंसाइड करने चाहिए, एक ही लाइन पे एक साथ आने चाहिए, यानी एक दूसरे के बिल्कुल चिपक के होना चाहिए। ओके, लेकिन कुछ इंस्ट्रूमेंट को बनाने के टाइम पे ये गलती हो जाती है कि दोनों स्केल का जीरो जो है वो एक लाइन पे कोइंसाइड नहीं करता है, एक लाइन पे कोइंसाइड यानी कि एक के ऊपर एक नहीं आ पाते हैं, तो इस एरर को बोला गया है zero error. ओके, ये तो हो गया मेन कंसेप्ट। चलिए समझते हैं इसको इन डेप्थ में। तो वही लिखा हुआ है कि non coincidence of zeros of two scale, यानी कि दो स्केल के जीरोस का कोइंसिडेंस नहीं होना ही क्या है, zero error है। ओके, एंड ये जो जीरो है वो नॉन कोइंसिडेंस कब हो रहा है, जब रीडिंग में ये दोनों जीरो होने चाहिए, यानी कि दोनों जीरो पे होने चाहिए। पर एग्जैक्टली क्या है कि दोनों जीरो नॉन कोइंसाइड है, एक साथ नहीं आ रहे हैं, इसलिए इसको बोला गया है zero error. ओके, जैसे एग्जांपल के लिए बात करते हैं, आपने देखे होंगे वर्नियर कैलिपर्स। ओके, आपने क्लास टेंथ में एक्सपेरिमेंट किए होंगे, प्रैक्टिकल किए होंगे किसी भी ऑब्जेक्ट का, ओके, स्फेरिकल ऑब्जेक्ट का रेडियस निकालने के लिए या फिर डायमीटर निकालने के लिए। तो वहां पे क्या होगा स्टूडेंट्स एग्जैक्टली कि जब आप वर्नियर कैलिपर्स को यूज करने से पहले zero error चेक करते हैं, zero error चेक करने का मतलब ये होता है कि दोनों स्केल के जीरो एक साथ एक लाइन पे कोइंसाइड कर रहे हैं, राइट। तो जैसे कि स्टूडेंट्स अब आप डायग्राम में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो ये दो जीरोस हैं दो स्केल के, ये कोइंसाइड नहीं कर रहे हैं, थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, तो इसी को क्या बोला गया है, zero error. यानी कि अगर मान लीजिए स्टूडेंट्स कि वर्नियर कैलिपर्स का ओके, वर्नियर कैलिपर्स में मान लेते हैं कि दोनों स्केल के जो जीरो हैं वो एक लाइन में नहीं आ रहे हैं, तो उसको क्या बोलेंगे हम, इस डिवाइस में या इस इंस्ट्रूमेंट में बेसिकली zero error है। ओके, अब मान लीजिए कोई एक डिवाइस आ गया है जिसमें zero error है, लेकिन उस zero error के बावजूद हमको वो इंस्ट्रूमेंट यूज करना है एंड हम चाहते हैं कि उससे जो भी हम मेजरमेंट कर रहे हैं, जो भी हम मेजर करना चाहते हैं वो परफेक्टली आंसर सही आए, तो वो कैसे होगा? तो ये जो एरर है, ओके, ये जो, जो भी एरर है उसके अंदर जो भी जितना प्लस माइनस जो भी मिस्टेक है, तो उस एरर को हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, माइनस कर देते हैं जो भी आपने उस डिवाइस का यूज करके ऑब्जर्व किए हैं वैल्यू, यानी कि आपने उस डिवाइस का यूज करके जो भी मेजरमेंट किए हैं एंड उससे जो भी वैल्यू आपको मिली है उस वैल्यू में से इस एरर को जो है वो सब्ट्रैक्ट कर देंगे। अब सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, उसके साइन के साथ देख करके कि प्लस में है मिस्टेक या माइनस में मिस्टेक है, वो आप देखेंगे कि जीरो से आगे बढ़ गया है दूसरे स्केल के या फिर पीछे हट गया है। पीछे हटा होगा तो माइनस करेंगे, सामने बढ़ गया होगा तो प्लस करेंगे, यानी कि साइन के अकॉर्डिंग, साइन का यूज करते हुए ही आप क्या करेंगे, zero error को सब्ट्रैक्ट कर देंगे उस ऑब्जर्व्ड वैल्यू में से। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि zero error क्या है। आई एग्री कि आपको ये कंसेप्ट थोड़ा सा डाउट में हुआ होगा कि zero error के बावजूद डिवाइस का कैसे यूज करना है, तो हम आपको कभी प्रैक्टिकली दिखाएंगे। बस फिलहाल आप इतना माइंड में रखिए कि जो भी आपने वैल्यू ऑब्जर्व किए हैं उसमें से इस zero error को साइन के साथ सब्ट्रैक्ट कर देंगे। Okay students, I hope clear हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।